तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने samsung के मोबाइल को, samsung का जो कीबोर्ड होता है उसको कस्टमाइज कर सकते हैं और अच्छे अच्छे वहाँ पर इफेक्ट्स डाल सकते हैं, उसका साइज चेंज कर सकते हैं और भी बहुत कुछ कर सकते हैं samsung keyboard के अंदर। तो ये कस्टमाइज कैसे कर पाएंगे, ये ऑप्शन आपको कहाँ मिलेगा, तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung keyboard को कैसे आप कस्टमाइज कर सकते हैं और बहुत सारे वहाँ इफेक्ट डाल सकते हैं। उसके लिए मैं आपको यहाँ पर नॉर्मल अपने पहले एक मैसेज ऐप में ले जाता हूँ। मैसेज में आने के बाद मैं यहाँ पर एक कोई सा भी मैसेज क्रिएट करता हूँ, तो उससे आपको पता चल जाएगा कैसे इसको यूज करेंगे। तो अब यहाँ पर मैं आ गया हूँ। अब यहाँ पर मैं कुछ भी टाइप करूंगा तो आप देखेंगे वहां पर नीचे इफेक्ट्स आ रहे हैं, आपको दिख रहे होंगे ये कलर के इफेक्ट्स आपको दिख रहे होंगे बहुत सारे। आप देखेंगे मैं यूं थोड़ा थोड़ा टाइप कर रहा हूँ तो आपको दिख रहे होंगे सबके कलर्स के इफेक्ट्स आपको आ रहे हैं। तो आप ये ही कस्टमाइज कर सकते हैं अपने samsung keyboard में। तो ये कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे, तो आज की आपको बताने वाला हूँ। तो उसके लिए आपको दोस्तों करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है आपको अपने गुड लक वाली ऐप में। गुड लक की ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको एक यहाँ पर ऑप्शन मिलता है फैमिली वाले में जाने के बाद की कैफे का आपको दिख रहा होगा, keys cafe का आपको उसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जैसे इसको ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपको यहाँ जाना है सबसे पहले नीचे वाले ऑप्शन पे, सेकंड नंबर पे स्टाइल योर ऑन कीबोर्ड पे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर पहले ये बाय डिफॉल्ट बंद रहेगा। बंद रहेगा तो आपका जो कीबोर्ड रहेगा सिंपल रहता है, जो कि पहले होता है जो सिंपल रहेगा। बट आपको उसको यहाँ से ऑन करना है। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर थीम क्रिएट्स मिल जाएंगे। आप देख रहे होंगे सबके कलर्स आपको दिख रहे हैं। आपको जो सा भी अच्छा लग रहा है आपको उस पर क्लिक करना है और उसको यहाँ से अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे वो इफेक्ट्स आपका अप्लाई हो जाएगा। और अगर आप कीबोर्ड में जाके देखेंगे तो आपका कीबोर्ड सेम वैसा का वैसा दिखने वाला है, आपको दिख रहा होगा सेम आपका कीबोर्ड यहाँ पर अप्लाई हो गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत सारे यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, आपको जो सा अच्छा लगे आपको चूज कर लेना है। और अगर आप चाहें तो अपना खुद का बनाना चाहते हैं तो प्लस करेंगे तो आपको क्रिएट करने को बोल देगा, तो आप यहाँ पर क्रिएट भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप बगल में जाएंगे, यहाँ पर आपको इफेक्ट्स के ऑप्शन मिल रहे हैं। तो यहाँ पर आप बहुत सारे इफेक्ट्स डाल सकते हैं। ये देख रहे होंगे ऊपर आपको इफेक्ट्स दिख रहा होगा, जो आपको इफेक्ट अच्छा लग रहा है आपको उस पर क्लिक कर देना है। और नीचे आपको यहाँ पर दूसरे इफेक्ट्स भी बहुत सारे आपको दिख रहे हैं। जो सा भी इफेक्ट्स आपको अच्छा लग रहा है या मोशन जो भी अच्छा लग रहा है आपको उस पर टिक कर लेना है। अगर आप इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको कलर्स के बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। जो सा भी कलर आपको अच्छा लग रहा है आपको उस पर क्लिक कर देंगे तो उसका इफेक्ट वो वहाँ पर अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि मैंने ये वाला अप्लाई कर दिया है। अप्लाई करने के बाद अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ। अब आप देखेंगे, अब देखेंगे जो भी मैंने यहाँ पर अप्लाई करा सेम वहाँ पर आपको दिख रहा होगा। अब मैं इसका थोड़ा सा कलर ऐसा करूँ कि आपको यहाँ पर दिख जाए, मैंने ये डार्क कलर कर दिया।
तो अब ये देखेंगे लाइट ब्लू, ब्लू कलर का डार्क यहाँ पर आपको दिख रहा होगा इफेक्ट्स। अब मैं यहाँ पर आ गया हूँ, अब मैं यहाँ पर करूँगा तो आपको दिख रहा होगा ये ब्लू कलर का यहाँ पर इफेक्ट्स आपको दिख रहे हैं। तो ये ऐसे वर्क करता है। और उसके बाद अगर आप चाहते हैं कोई साउंड डालना तो आप यहाँ पर साउंड भी डाल सकते हैं, system town sound, retro sound, इतने साउंड्स दिए हैं, आप चाहें तो उसको भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यह हो गया तो नॉर्मल। अगर उसके बाद आप कहीं भी यूज़ करेंगे तो आपका कीबोर्ड आपको ऐसा यूँ दिखने वाला है और बहुत ही मज़ा आने वाला है। आप देखेंगे कितने सारे कलर्स यहाँ पर आपको दिख रहे हैं और बहुत ही फ्रैंकली या स्मूथली ये वर्क कर रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आएंगे और ये ऊपर मेक योर ऑन कीबोर्ड में यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, आप अपना खुद का कीबोर्ड बना सकते हैं अपने स्टाइल से, अपने इसका साइज कीबोर्ड का, या फिर कौन से इसके अल्फ़ाबेटिक कैसे रहें, या पूरा यहाँ पर सेट कर सकते हैं। यहाँ सबसे ऊपर आपको दिखा होगा सिंपल इंग्लिश, इसको ऑन करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर मिलेगा सिंपल कीबोर्ड। जैसे ही आप सिंपल कीबोर्ड क्लिक करेंगे तो आपको ये सिंपल कीबोर्ड यहाँ पर मिल जाएगा। ये आपको सिंपल कीबोर्ड दिख रहा है। यहाँ पर आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर जो नीचे दिख रहा है आप चाहते हैं इसके कुछ साइज को इंक्रीज करना, जैसे कि ये जैसे क्यू है, आप चाहते हैं जो क्यू का साइज है थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए तो आप यहाँ से उसके विड्थ भी सेट कर सकते हैं, हाइट सेट करना चाहें तो हाइट भी सेट कर सकते हैं, और इसको थोड़ी देर यहाँ स्वैप करेंगे तो आप उसका मार्जिन भी यहाँ से सेट कर सकते हैं, left right margin, up top margin और डाउन मार्जिन भी आप यहाँ से उसका पूरा सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आप यहाँ पर उसका कलर या कैसा रहे वो आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आप चाहते हैं तो ऐसा भी कुछ कर सकते हैं, यहाँ प्लस करेंगे कुछ नहीं होने वाला, तो ये यहाँ पर हो गया। उसके बाद आप यहाँ से लॉक कर देंगे तो ये लॉक हो जाएगा। अब आप इसमें कुछ भी एडिट नहीं कर पाए। उसके बाद अगर कोई दूसरा भी आप चाहते हैं की करना तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। आप यहाँ पर यूँ करेंगे तो उसका साइज बढ़ा सकते हैं, उसका साइज बढ़ा सकते हैं, आप यहाँ से साइज बढ़ा सकते हैं, वही विथ हाइट जो भी आपको बढ़ाना है आप अपने हिसाब से उसको कस्टमाइज कर सकते हैं, अप डाउन जो भी जैसा भी आपको उसको दिख रहा है यहाँ पर आप कस्टमाइज कर सकते हैं। एक एक की को कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, आप एक एक की को यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। ये तो हो गया नॉर्मल सा कस्टमाइजेशन जो कि काम का है। उसमें अगर आप चाहते हैं कि इसमें जो रो है अभी आपको दिख रहा होगा ऊपर कुछ भी रो ऐड नहीं है, अगर आप चाहते हैं कोई रो ऐड हो जाए तो आप यहाँ पर रो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हो गया है नीचे की तरफ, और चाहते हैं ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर इमोजीज भी ऐड हो जाए तो इमोजीज भी ऐड हो गया है। और एक बार और ऊपर प्लेस करेंगे तो यहाँ पर आप इतना ही यहाँ पर रो को भी ऐड कर सकते हैं। आपको अगर ये कस्टमाइज करना है, इसको ओके करना है, यहाँ पर अपना कोई भी नाम देना है, लाइक मैंने ऐसे नाम दे दिया और उसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद ये ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। और जैसा कि मैंने यहाँ पर अपना थीम बनाया था वो पूरी तरह वैसे ही काम करने लगेगा। जैसे कि मैं बाहर आ गया हूँ, अब मैं इसको आपको यूज़ करके दिखाता हूँ।
यहाँ पर मैं मैसेज में आ गया हूँ, अब मैंने इसको खोला तो जैसा कि मैंने वहाँ पर डिज़ाइन करा था कीबोर्ड सेम डिज़ाइन हो गया है, बट जो कि मैंने वहाँ पर थीम बना के रखी थी, थीम मेरे को वैसी की वैसी ही दिख रही है। तो आप इसको एक एक करके कस्टमाइज़ कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा सिंपल कीबोर्ड को जैसा कि है वैसा का वैसा आप सेव कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको यहाँ पर कीबोर्ड्स बने बने मिल जाएंगे, सिंपल कीबोर्ड, डायवर्ट कीबोर्ड और कॉल मार्क कीबोर्ड। तो आप यहाँ डायमंड कीबोर्ड पे देखेंगे तो इसकी जो कीज है या बोल सकते हैं जो अल्फाबेट है पूरी तरह से चेंज होंगे। सेम ऐसे ही अगर आप दूसरा कीबोर्ड भी देखेंगे तो उसके भी यहाँ पर अल्फाबेट आपको चेंज करने चेंज मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं इनको यूज करना तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर जाएंगे आप हिंदी कीबोर्ड, अगर आप चाहते हैं हिंदी कीबोर्ड लगाना तो आप यहाँ पर जाएंगे उसको एडिट कर सकते हैं। सेम वैसा ही उसका साइज विथ जो भी आप चाहें, जैसा कि आपने इंग्लिश में करा था सेम यहाँ पर भी आप उसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सेम अगर कोई दूसरा लैंग्वेज भी चाहते हैं, गुजराती, पंजाबी, तो आप वो भी सेम यहाँ पर वैसा ही यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आपको सैंपल मिलेगा, सैंपल पे सिंपल कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर इसके सैंपल वाले जो ऑप्शन होते हैं सिंबल वाले, आप उसको भी यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। सेम उसकी साइज भी, विथ भी, और यहाँ पर अप डाउन जो भी लगाना चाहते हैं, ये लगा दिया है। ये डाउन पे क्या आएगा, इम्पोर्ट कीबोर्ड, इंपोर्ट कीबोर्ड जैसा कि मैंने वहाँ से इंपोर्ट कर लिया तो एक बार में ये इंपोर्ट हो गया है पेज टू पे, और पेज वन पे आपको पेज वन ऐसा दिखेगा, पेज टू आपको ऐसा दिखने वाला है। आपको सिंपली जो भी लगे उसको अप्लाई कर सकते हैं। ऐसे ही मैथ कीबोर्ड में जाएंगे तो आप मैथ कीबोर्ड को भी यहाँ पर मस्त कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर दिख रहा होगा। एडिट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा कीबोर्ड दिखने वाला है। अगर आप चाहते हैं उसको कस्टमाइज करना तो सिंपल एक ही बार में यहाँ पर कस्टमाइज हो गया। पेज वन, पेज टू और पेज थ्री आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं मैथ्स कीबोर्ड के। सिंपल इसको अप्लाई कर देंगे तो ये भी आपका अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर सबसे मेन चीज़ मुझे लगी यहाँ पर जो स्टाइल योर ऑन कीबोर्ड वाला, तो यहाँ पर आप बहुत अच्छे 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 अपने जो भी कस्टमाइज कर सकते हैं अपने कीबोर्ड को। जैसा कि मैंने यहाँ पर कस्टमाइज करा है, इसके साइज विथ विथ भी चेंज कर दी, वो तो नॉर्मल सी बात है। बाकी मेन चीज़ उसकी जो है यहाँ पर आप इसके ग्राफिक्स को भी ऐड कर सकते हैं। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज like जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।